बिल्कुल जीरो से शुरुआत करेंगे और सिस्टमेटिक ढंग से आगे बढ़ते चलेंगे। उससे पहले 2 मिनट का समय हम लेंगे, जिसमें आप लोगों को बता देते हैं कि यदि आप इस समय तैयारी की प्लानिंग कर रहे हैं 2024 और 25 के लिए, तो 23% का फ्लैट डिस्काउंट नए साल के उपलक्ष्य में लाया गया है। इस समय यदि आप सब्सक्रिप्शन की प्लानिंग कर रहे हैं तो आप जुड़ सकते हैं हमारे साथ, भारत की सबसे बड़ी Educator टीम के साथ। Unacademy क्यों? क्योंकि सबसे ज्यादा Educator की टीम, अनलिमिटेड व्यू, अपनी मर्जी के शिक्षक से पढ़ने का मौका और 23% का फ्लैट डिस्काउंट इस समय आपको उपलब्ध कराया जा रहा है। रिवीजन बैच स्टार्ट होने जा रहे हैं, आरंभ वाला 2024 के लिए बैच स्टार्ट हो रहा है, रिवीजन बैच स्टार्ट हो गए हैं। हमारा भी रिवीजन वाला बैच और फाउंडेशन बैच जल्दी आएगा। और MKLIVE हमारा रिफर कोड है Unacademy पर किसी भी प्रकार के सब्सक्रिप्शन में आप हमारे रिफर कोड को यूज कर सकते हैं, MKLIVE। कोई भी UPSC, SSC, IIT, medical सब जगह पर इस सब्सक्रिप्शन के माध्यम से आप 10% डिस्काउंट प्राप्त कर सकते हैं।
Nilgiri biosphere reserve Bharat का पहला biosphere reserve. जानते हैं कहां पर है Nilgiri biosphere reserve? अगर आप इस मैप को देख पा रहे हो तो इस मैप में ये वाला जो क्षेत्र है ये Nilgiri biosphere reserve का क्षेत्र है, जिसमें एक तरफ kerala है, एक तरफ karnataka है और एक तरफ tamil nadu है। तो तीन राज्यों का इसमें क्षेत्र है, kerala, karnataka और tamil nadu. अगर हम बात करें तो इसका जो कोर जोन है वो लगभग 1240 वर्ग किलोमीटर है, 1240। Nilgiri biosphere reserve भारत का पहला biosphere reserve है, जिसे वर्ष 1986 में 1986 में स्थापित किया गया था। और 14 वर्ष के बाद पहला biosphere reserve जो यूनेस्को के द्वारा शामिल किया गया उसकी सूची में, वो वर्ष 2000 में यूनेस्को ने इसे अपने biosphere reserve की वैश्विक सूची में जगह दी। इसका मतलब एक अंतरराष्ट्रीय संरक्षण की मान्यता मिली। Nilgiri biosphere reserve पश्चिमी घाट में स्थित है। यहां पर हॉट स्पॉट वाला क्षेत्र है ये। यह tamil nadu, kerala, karnataka के कुछ हिस्सों को शामिल करता है। क्योंकि ये केंद्र सरकार की योजना है तो उसके लिए राज्य का सीमांकन जरूरी नहीं है, बल्कि जरूरी है कि कहां तक संरक्षण होना चाहिए। इसका कुल क्षेत्रफल 5520 वर्ग किलोमीटर टोटल, उसमें कोर वाला जो है वो 1240 वर्ग किलोमीटर है, क्योंकि मैंने आपको पिछली कक्षा में बताया कि इसके 3 लेयर होते हैं। कोर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट और सबसे ज्यादा संरक्षित क्षेत्र होता है। टोटल एरिया 5520 वर्ग किलोमीटर है। Nilgiri biosphere reserve मालाबार वर्षावन के भौगोलिक क्षेत्र के अंतर्गत आता है। यहां की नदियां ध्यान से सुनिएगा, जो कावेरी की सहायक नदियां है, कई बार पूछा जाता है यहां से गुजरने वाली नदियां, भवानी, मोयार, कबीनी, ये कावेरी की सहायक नदियां हैं। इसके अलावा चलियार, पूनम पूजा, भरत पूजा kerala में वैसी एक और है पूनम पूजा इत्यादि नदियां इस बायोस्फीयर के क्षेत्र से प्रवाहित होती हैं। भवानी, मोयार, कबीनी, चालियार और पूनम पूजा। इस biosphere reserve के अंतर्गत, क्योंकि biosphere reserve बहुत बड़ा क्षेत्र है, इसके अंतर्गत कई प्रकार के अभ्यारण्य और नेशनल पार्क हैं, जैसे मदुमलाई वन्यजीव अभ्यारण्य, टाइगर रिजर्व है ये, इसी में मिलता है। वायनाड वन्यजीव अभ्यारण्य, ये भी इसी के अंतर्गत आता है। बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान टाइगर रिजर्व है ये। नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान, ये भी टाइगर रिजर्व है। मुकुर्ती राष्ट्रीय उद्यान, मुख घाटी, साइलेंट वैली, साइलेंट वैली मुख घाटी एक ही नाम है। साइलेंट इसलिए नाम रखा जाता है क्योंकि आप जानते हैं कि यहां पर आवाज करने वाले जो कीट होते हैं वो नहीं मिलते हैं। तो इस biosphere reserve में मधुमलाई, वायनाड, बांदीपुर, नागरहोल, मुकुर्ती और साइलेंट वैली मिलती हैं। यहां पर जो जीव मिलते हैं वो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है ताहर, nilgiri ताहर, लंगूर, शेर जैसी पूंछ वाला बंदर जिसे मेकॉक कहते हैं, लॉयन टेल मेकॉक, हिरन है चीतल, सांभर प्रकार का हिरन और ग्रेट हॉर्नबिल पक्षी। आप देख सकते हैं ये nilgiri ताहर, ये nilgiri के लंगूर है, बंदर है, और जो शेर की पूंछ वाला बंदर है ये है लॉयन टेल मकाकू कैसे कहते हैं। ये चीतल हैं, हिरन की ही प्रजातियों में शामिल हैं। और सांभर हिरन एशिया का सबसे बड़ा हिरन माना जाता है।
सांबर हिरन को। और ग्रेट हॉर्नबिल, इस चित्र को भी आप देख सकते हैं, ये पक्षियों में संरक्षित प्रजातियों में आता है। तो ये पहला biosphere reserve 1986 में बना, वर्ष 2000 में इसे जगह दी गई है, kerala, karnataka, tamil nadu. और याद रखना है कि लॉयन टेल जो बंदर हैं, ग्रेट हॉर्नबिल जो पक्षी हैं, वो ये संरक्षण वाले केंद्र में शामिल हैं।